So all right guys, welcome back to our new video. So जैसा कि मैंने बहुत वीडियोस में आपको बताया था कि JEE Main का एग्ज़ाम जो है अप्रैल में और मई में हो सकता है, ठीक है। और वही हुआ, आज NTA के डायरेक्टर ने ऑफिशियली ये कंफर्म कर दिया कि जो JEE Main का फर्स्ट अटैम्प्ट है, मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया था, अगर आप वो मेरा वीडियोस देखे होगे तो मैंने आपको बताया था कि ये पॉसिबिलिटी हो सकता है, पूरा एक्सप्लेन करके मैं बताया था कि क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, क्यों ऐसा हो सकता है कि इस बार अ, अप्रैल में ही वो लोग करवाना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारे रीज़न है, क्योंकि अ, वो हमेशा बार-बार जो कॉलेज के आपके एकेडमिक्स है उसको डिले नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उसको ट्रैक पे लाने के लिए यही एक सॉल्यूशन था। तो पहला अटैम्प्ट कब होने वाला है? अप्रैल में। अब मैं आपको कंफर्म डेट भी बताता हूँ कि क्या होगा। जब भी अप्रैल, पहला अप्रैल में होगा, मतलब कि एग्ज़ाम होगा वो दस से स्टार्ट होगा, दस या ग्यारह से, यही दो डेट है जिसके आगे से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकता है, समझ में। और तीन दिन में एग्ज़ाम, दो दिन में, तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये तो मैं आपको कंफर्म डेट बता रहा हूँ, आप देख लेना जब भी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा ना, यही इसी के आसपास डेट होगा, ठीक है। तो आप दस अप्रैल को एक डेडलाइन मान सकते हो, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगा? रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, आपको मैंने बोला था पिछले वीडियोज़ में, अगर मेरा वीडियोज़ देखे होगे तो मैंने बोला था कि फरवरी के लास्ट में स्टार्ट हो सकता है, बट अभी डायरेक्टर ने कंफर्म किया कि फर्स्ट वीक, मतलब कि मार्च में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मार्च में वो लोग स्टार्ट कर देंगे। तो मार्च में स्टार्ट करेंगे तो भी उन लगभग वो बोलेंगे पंद्रह दिन आपको टाइम मिलेगा रजिस्ट्रेशन का, फिर उसके बाद जो भी प्रोसेस थोड़ा सा मतलब कि सिमट जाएगा, ठीक है। जो भी दो महीने टाइम मिलता था वो थोड़ा सा सिमट जाएगा। तो ये थोड़ा सा दिक्कत है कि टाइम देना चाहिए, बट नो इशू, अब वो डिसाइड कर लिए हैं तो वो तो ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो दूसरा अटैम्प्ट वो मई में बोले हैं, ठीक है। तो मई में दूसरा अटैम्प्ट कब होगा, मैं आपको बता दूँ, मई में दूसरा अटैम्प्ट पच्चीस मई के बाद होगा, ठीक है। मई में दूसरा अटैम्प्ट पच्चीस मई के बाद होगा, तो कह लो लास्ट वीक ऑफ मई, ठीक है। लास्ट वीक ऑफ मई में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकता है, इस बात की गारंटी है, ठीक है। मैंने मेरा वीडियोस आप पिछला देख लेना, मैंने हमेशा जो भी प्रेडिक्शन किया था, जो भी पॉसिबिलिटी बताए थे, वो सारा चीज़ यहाँ पे सही साबित हो रहा है, ठीक है। बहुत सारे यूट्यूबर बोल रहे थे कि यार अप्रैल में नहीं होगा, मई में होगा एग्ज़ाम पहला टाइम, या जून में होगा, ऐसे बकवास बातें, ठीक है। भाई जो फैक्ट्स है, जो पिछले साल हुए हैं उसके बेसिस पे बात करो ना, अपने से तुम प्रेडिक्ट थोड़ी ना कर लोगे। और NTA के डायरेक्टर तो हो नहीं जो आज उन्होंने कंफर्म कर दिया कि आपका एग्ज़ाम जो है अप्रैल में होने वाला है और मई में होने वाला है, तो तुम इसको फैक्ट मानकर, इसको तुम ऑफिशियल स्टेटमेंट मानकर अपना प्रिपरेशन करो तुम लोग, ठीक है। सो कोई मेजर अपडेट आता है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। मैंने वीडियोज़ इसलिए लेट किया, मैं सोचा कि अच्छे से एनालिसिस करके आपको बताऊंगा, ठीक है, कि डेट क्या होंगे और रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगा। ओके, सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और अगर आप मेरा वीडियोस देखते हो और अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करो चैनल को और लाइक करो वीडियोस को, और आप शेयर भी कर सकते हो, ठीक है। और Latest Update के लिए सब्सक्राइब कर लो।